nios के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट हैं। देखो, आप सबको पता है कि जो अपील सेशन का एग्जामिनेशन फ़ीस है nios ने लेना शुरू कर दिया है। तो अगर आप अप्रैल के एग्ज़ाम में बैठना चाहते हो, एग्ज़ाम देना चाहते हो, तो उसका admission ले लो। admission आपको कैसे लेना है तो देखो, इसके लिए मैंने डिटेल में एक Video बना रखा है जिसमें मैंने आपको पूरा फुल प्रोसेस बताया है। वहाँ पर आपको मैंने admission पूरा फॉर्म फिल करके दिखाया है और पेमेंट भी करके दिखाया है। तो Video को आप चेकआउट कर लेना, चैनल पर आपको मिल जाएगा और कम्युनिटी पोस्ट में भी आपको वो Video मिल जाएगा, ठीक है। ये Video मैं 12th क्लास के स्टूडेंट के लिए बता-, बना रहा हूँ क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट है जो आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है और आप लोग को जान लेना चाहिए। देखो नोट क्या है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैं nios के वेबसाइट पे हूँ और ये सिर्फ 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। देखो ये क्या कह रहे हैं, ये पूरा नोट आप चाहो तो पढ़ सकते हो, आप लोग को भी मिल जाएगा। और इसका लिंक जो है मैंने आपको Video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ पर जाकर इसे आप चेकआउट कर सकते हो। मतलब क्या है इसका मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो देखो, अगर आपके 10वीं और 12वीं क्लास के बीच में दो साल से ज़्यादा का गैप है तो आप admission के लिए अप्लाई नहीं करना, ठीक है। क्यों नहीं करना? क्योंकि nios ने आपको साफ-साफ यहाँ पे कह दिया है कि आप लोग का रिजल्ट nios डिक्लेयर नहीं करेगी, ठीक है। तो अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिनका 10वीं और 12वीं क्लास के बीच में दो साल से ज़्यादा का गैप है तो आप admission के लिए अप्लाई मत करना, फीस मत पे करना अपील सेशन का, ठीक है। पहला पॉइंट ये है। दूसरा पॉइंट ये कह रहे हैं कि अगर आपका admission गैप दो साल से कम है या दो साल है तब तो आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ को आपको और ध्यान रखना है कि अगर आपके पास पांच सब्जेक्ट है तो पांचों सब्जेक्ट का आपको अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ चार सब्जेक्ट का अप्लाई करना है, ठीक है। अब ऐसा क्यों है तो देखो इन्होंने कह रखा है कि जिनका दो साल से ज़्यादा का गैप नहीं है और दो साल से दो साल है उनका गैप तो ये चल जाएंगे, लेकिन एक शर्त ये भी है कि अगर उनके पास पांच सब्जेक्ट है तो वो सिर्फ चार सब्जेक्ट का ही अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अगर आप पांचों सब्जेक्ट का एक साथ करते हो अप्लाई, admission करवाते हो यानी कि एग्ज़ाम फीस पे करते हो, तो उस केस में भी आपका रिजल्ट nios डिक्लेयर नहीं करेगी। इन्होंने यहाँ पर आपको साफ-साफ कह रखा है, ठीक है। आप चाहो तो इसे पढ़ लेना और मैंने बहुत अच्छे से पढ़ने के बाद ही आपको बताया है, ठीक है। और ऐसी Video के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Video थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगती है लाइक कर देना। और नीचे कुछ तो है नहीं यहाँ पर आपको ये सब चीज़ें मैंने आपको पहले वाले Video में बता ही रखा हूँ नोटिफिकेशन के बारे में, ठीक है। तो 12वीं क्लास के जो स्टूडेंट हैं ध्यान रखना इस नोट को, बहुत इंपॉर्टेंट नोट है। और ऐसी Video के लिए मिलते हैं अगले Video में।